हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महिलाओं में होने वाले menopause के बारे में। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि menopause क्या होता है, menopause में महिलाओं को क्या क्या तकलीफें होती है और कौन सी ऐसी आयुर्वेदिक समाधान है, कौन सी ऐसी औषधियां हैं कि जिसको अगर महिलाएं menopause के समय में लेते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Sanjivani ayurveda hospital को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, menopause का मतलब मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूंगा। मेनो यानी कि मेंस्ट्रुएशन यानी कि मासिक, और पोज यानी कि बंद होना। menopause मतलब के मासिक चक्र का बंद होना। ayurveda में इसे रजोनिवृत्ति काल बोला जाता है। जनरली रजोनिवृत्ति काल यानी कि menopause का जो आइडियल समय है, उसका जो आइडियल टाइम है वो 45 साल से लेके 55 साल की उम्र तक होता है। महिलाओं के बारे में अगर हम बात करें तो 11 साल से 12 साल की उम्र में जनरली महिलाओं में यानी कि बच्चियों में मासिक शुरू होता है, पीरियड की शुरुआत होती है और वो 45 से लेके 55 साल की उम्र में जाके उस प्रक्रिया का अंत होता है। अगर हम भारत की बात करें तो menopause का जो समय है, menopause का जो टाइम है वो जनरली 45 से लेके 55 साल की उम्र के बीच में देखने को मिलता है। menopause किसे कहते हैं? अगर किसी महिला को कंटिन्यूअसली लगातार 12 महीने तक मासिक नहीं दिखाई देता है, पीरियड्स नहीं आते हैं, उसे menopause कहा जाता है। फॉरेन में, इंडिया के बाहर अदर कंट्रीज में menopause का वक्त अलग अलग है, लेकिन इंडियन एटमॉस्फेयर में menopause की जो एज है वो 45 से लेकर 55 की एज है। menopause जो है वो जब हम अपनी माँ के पेट में होते हैं, जब भ्रूण में होते हैं, तभी डिसाइड हो जाता है। हम जब माँ के पेट में होते हैं तभी हमारे कितने फीमेल में कितने अंडे बनने वाले हैं वो माँ के पेट में ही डिसाइड हो जाता है। इसीलिए menopause कब आने वाला है वो हर स्त्री जब अपनी माँ के पेट में होती है तभी डिसाइड हो जाता है। अब दोस्तों, menopause की अलग अलग अवस्थाएं होती हैं, तो आइए हम जानते हैं कि menopause की कौन कौन सी अवस्थाएं हैं। सबसे पहला होता है प्री menopause. प्री menopause को हम अर्ली menopause भी कहते हैं, यानी कि जिन स्त्रियों में 30 से लेकर 35 साल की उम्र में menopause के सिम्टम्स दिखाई देते हैं और मासिक धर्म चला जाता है, उसे प्री menopause या अर्ली menopause कहा जाता है। अर्ली menopause होने के बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि किसी को डायबिटीज है छोटी उम्र से, या किसी को थायराइड की प्रॉब्लम है, या किसी को एनीमिया की बीमारी है यानी कि खून की कमी की बीमारी। ये कुछ ऐसी कंडीशंस होती है कि जिनकी वजह से महिलाओं में अर्ली menopause यानी कि प्री menopause हो जाता है। दूसरा है पेरीमेनोपोज। पेरीमेनोपोज का मतलब होता है 40 से लेकर 45 साल की उम्र में, मतलब कि menopause के समय के करीब करीब 4-5 साल पहले 40 से 45 की उम्र में जिन महिलाओं को menopause आ जाता है, मासिक धर्म इरेगुलर होने लगता है, उसे पेरीमेनोपोज कहा जाता है।
तीसरा है menopause, जिसे हमने पहले ही डिस्कस किया है, 45 से लेकर 55 साल की उम्र। और चौथा स्टेज है पोस्ट menopause. लगातार महिलाओं में एक साल तक पीरियड्स नहीं आता है, उसके बाद का जो समय होता है उसे पोस्ट menopause कहा जाता है। तो ये अलग अलग चार अवस्थाएं होती है menopause की। अब हम बात करते हैं कि menopause के दौरान महिलाओं को क्या क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं, क्या क्या उनको परेशानियां महसूस होती है। सबसे पहले तो महिलाओं को यह समझने की जरूरत है कि जैसे हम बड़े होते हैं और हमारे बाल सफेद होते हैं, हमारे चेहरे की और हमारे हाथों की जो स्किन है उस पे झुर्रियां पड़ती है, ये एक हमारी नेचुरल एजिंग प्रोसेस है। जब हमारे बाल सफेद होते हैं तो हम गुस्सा नहीं हो जाते हैं, हम घबराहट में नहीं आ जाते हैं, क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोसेस है। उसी तरीके से menopause भी महिलाओं की एक नेचुरल प्रोसेस है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी, शरीर में हार्मोन्स के चेंजेस होते जाएंगे और menopause का समय आता जाएगा। ayurveda के हिसाब से हम देखने जाएं तो menopause जो है उसका जो चेंजेस होते हैं उसमें पित्त का बहुत बड़ा रोल होता है। जिनके शरीर में पित्त की मात्रा बहुत ज्यादा होती है या पित्त की मात्रा कम होती है, वैसे वैसे उनको अलग अलग सिम्टम्स menopause के दिखाई देते हैं। अब हम menopause के सिम्टम्स की अगर बात करते हैं महिलाओं में, तो menopause के सिम्टम्स में सबसे पहला सिम्टम्स जो महिलाओं में देखने को मिलता है उसे हॉट फ्लैशेस कहा जाता है। हॉट फ्लैशेस, काफी सारी महिलाएं ओपीडी में आके हमें ये कंप्लेंट करती है कि हम एसी में बैठे होते हैं, फुल फैन में बैठे होते हैं, तो भी उन्हें पसीना छूटने लगता है, उसे हॉट फ्लैशेस कहा जाता है। हॉट फ्लैशेस एक बहुत ही कॉमन सिम्टम होता है menopause के दौरान। दूसरा, वजाइनल ड्राइनेस हो जाती है। वजाइनल ड्राइनेस का मतलब होता है कि योनि मार्ग में ड्राइनेस हो जाना, यानी कि उसमें सूखापन आ जाना। तीसरा, लो सेक्स ड्राइव, मतलब कि सेक्स के प्रति अनिच्छा हो जाना और बहुत सेक्स के प्रति अनिच्छा हो जाना। और उसके बाद कुछ सिम्टम्स में नाइट फ्लैशेस देखने को मिलते हैं और उसके बाद कुछ सिम्टम्स में नाइट स्वेट्स देखने को मिलता है, यानी कि रात के समय पे बहुत ज्यादा पसीना आ जाना। एक बहुत ही कॉमन सिम्टम महिलाओं में menopause के समय के दौरान देखने को मिलता है, उसे इरिटेबिलिटी कहते हैं। इरिटेबिलिटी का मतलब होता है चिड़चिड़ापन। कुछ कपल हमारे पास ऐसे आते हैं जो कहते हैं कि भाई मेरी वाइफ का स्वभाव बहुत ही चिड़चिड़ा हो गया है, इसके लिए आप कुछ करिए। देखिए, menopause के समय में इरिटेबिलिटी हार्मोनल चेंजेस की वजह से फीमेल में देखने को मिलती है। मतलब क्या देखने को मिलता है कि कुछ फीमेल जो 10-15 साल पहले आपकी कोई बात से जरा भी चिढ़ती नहीं थी, जरा भी नाराज नहीं होती थी, अब वो छोटी सी बात को लेके बहुत ज्यादा गुस्सा और हाइपर हो जाती है, उसे इरिटेबिलिटी कहते हैं। ये menopause के समय में देखने मिलने वाला एक बहुत ही कॉमन सिम्टम है। उसके बाद एंग्जाइटी का बढ़ जाना, यानी कि डिप्रेशन और एंग्जाइटी के लक्षण भी मिलते हैं। कभी कभी बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं तो कभी कभी बहुत ही ज्यादा गमगीन हो जाते हैं, बगैर कारण के रोना आने लगता है और बगैर कोई अच्छे रीजन के बहुत ज्यादा हंसने लगते हैं, तो एंजाइटी भी उसमें बढ़ती हुई देखने को मिलती है। तो ये सारे सिम्टम्स मैंने आपको बताए जो फीमेल में, महिलाओं में देखने को मिलते हैं menopause के दौरान। कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जो menopause के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, तो वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा कि कौन कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं कि जिसकी वजह से menopause जो है वो आ सकता है। सबसे पहला है सोशियो इकोनॉमिकल कंडीशन, यानी कि उनकी सामाजिक और उनकी आर्थिक स्थिति कैसी है, वो भी एक बहुत बड़ा कारण होता है menopause के आने का, जल्दी या लेट आने का। दूसरा रीजन हेरिडिटी होता है, यानी कि अगर आपकी माता को या आपकी बहन को जो उम्र में menopause आया है तो आपको भी वो उम्र में menopause आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तीसरा, आप कौन से एरिया में रहते हैं, आप अर्बन एरिया में रहते हैं या रूरल एरिया में रहते हैं, वो कंडीशन भी आपके menopause पे बहुत ज्यादा अफेक्ट करती है। और एक और चीज कि आपको कितनी बार डिलीवरी हुई है, आपने कितनी बार बच्चों को जन्म दिया है, ये 3-4 कंडीशन ऐसी है जो menopause आने के पीछे जिम्मेदार हो सकती है। अब ये तो मैंने आपको menopause के बारे में बताया। अब मैं आपको यहाँ पे कुछ ऐसी होम रेमेडीज, कुछ ऐसे आयुर्वेदिक उपचार में बताना चाहूंगा कि जिसको करने से आपको menopause में काफी अच्छा फायदा हो सकता है। menopause के दौरान ज्यादातर स्त्रियों में एंजाइटी, नींद ना आना, स्लीपलेसनेस और रात में सपने आना, पूरी रात अगर सोए हुए हैं तो भी आपका दिमाग जो है वो चल रहा होता है, ये सारी चीजें ज्यादातर देखने को मिलती है। अब menopause या तो कोई भी हार्मोनल प्रॉब्लम है, menopause में जनरली हमारे ईस्ट्रोजन लेवल डिस्टर्ब होते हैं, तो आपको कोई भी हार्मोनल प्रॉब्लम है, स्पेशली अगर menopause है तो उसमें आपको गाय के घी का नस्य रेगुलर करना है। नस्य का मतलब होता है नाक में बूंदे डालना। गाय का घी आपको लेना है, उसको थोड़ा सा गर्म गुनगुना करना है, आपको एक बेड पे सीधे से लेटना है, सर को थोड़ा सा नीचे की ओर झुका के आपके दोनों नोस्ट्रिल्स में दो दो बूंदे गाय के घी की डाल के उसको ऐसे अंदर खींचना है। ये प्रक्रिया को रोज रात को सोने से पहले करना है। आप इसको डेली कर सकते हैं। नस्य करने से आपके चेहरे की स्किन, आपकी आंखें, आपके कान, ये सारी आपकी इंद्रियां जो है वो तो अच्छी होती ही है, लेकिन आपके हार्मोनल सिस्टम पे नस्य का इतना अच्छा और बेहतरीन प्रभाव होता है कि जिसकी वजह से आपकी इरिटेबिलिटी का प्रॉब्लम, आपका स्लीपलेसनेस का प्रॉब्लम, आपका मूड स्विंग का प्रॉब्लम, ये सारी प्रॉब्लम में आपको काफी हद तक बेनिफिट देखने को मिलता है। उसके अलावा जो भी फीमेल वजाइनल ड्राइनेस यानी कि योनि मार्ग के ड्राइनेस की प्रॉब्लम की वजह से पीड़ित हैं तो उनको एक ऑयल का नाम मैं बताता हूं, चंदन बला लाक्षादि तेल, या तो आप शतावरी का तेल या शतावरी के घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या करना है आपको, उसको आपको डीप करना है, कॉटन को डीप करना है चंदन बला लाक्षादि तेल या तो शतावरी तेल या तो शतावरी के घी में, और उसको योनि मार्ग के अंदर रख देना है कम से कम 1 घंटे तक। इसको रेगुलर करना है, 2-3 महीने तक करने से वजाइनल ड्राइनेस की प्रॉब्लम बिल्कुल चली जाएगी। अब कुछ फीमेल को menopause में बहुत ज्यादा सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, वो पित्त के एग्रीवेशन की वजह से, यानी कि शरीर में पित्त बहुत ज्यादा बढ़ने की वजह से देखने को मिलते हैं। तो उन फीमेल को खास करके ये करना है कि डीप फ्राई यानी कि तला हुआ, फिर ऑयली बहुत ज्यादा तेल वाला, स्पाइसी यानी कि बहुत ज्यादा तीखा, फर्मेंटेड यानी कि बाहर का खाना, जंक फूड, ये चीजों को अवॉइड करना है। आपको रिफाइंड तेल को अवॉइड करना है और आपको जीरा और सौंफ ये दोनों का 50-50 ग्राम लेके समान मात्रा में उसका मिक्सचर करके रखना है, जो सुबह शाम खाना खाने के बाद एक एक चम्मच लेना है, जिससे आपके शरीर में पित्त बैलेंस रहेगा। और शरीर में अगर पित्त बैलेंस रहेगा तो आपको हार्मोनल चेंजेस की वजह से जो सिम्टम्स आ रहे हैं उसमें काफी हद तक फायदा देखने को मिलेगा। अब एक ऐसी औषधि आयुर्वेद की जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा, जिसका नाम है शतावरी। शतावरी को आयुर्वेद में स्त्री मित्र कहा गया है। स्त्री मित्र मतलब के वुमन फ्रेंडली मेडिसिन है। शरीर में जो एस्ट्रोजन का इम्बैलेंस होता है उसको बैलेंस करने के लिए, उसके बाद फीमेल में जो menopause के बाद ऑस्टियोपोरोसिस और ऑस्टियोपेनिया यानी कि हड्डियां कमजोर हो जाती है, कैल्शियम बनना कम हो जाता है, उसकी वजह से हड्डियां कमजोर होने लगती है, तो उसको बैलेंस करने में, उसको ठीक करने में भी शतावरी का बहुत अच्छा रोल है। शतावरी का इस्तेमाल हर फीमेल को menopause के समय में रेगुलर 3-4 साल तक करना है। किस तरह से शतावरी का इस्तेमाल करना है? एक चम्मच शतावरी के चूर्ण को एक ग्लास दूध में उबाल के जब आधा बच जाए तब उसको छान के उसमें आधी चम्मच खड़ी शक्कर यानी कि मिश्री को मिक्स करके उसका सेवन सुबह खाली पेट या रात को सोने से पहले रेगुलर करना है। ऐसा करने से आपको हार्मोनल प्रॉब्लम में काफी हद तक बेहतर महसूस होगा। तो हर फीमेल को मैं ये रिक्वेस्ट करता हूं कि वो शतावरी का रेगुलर सेवन अपने menopause के समय के दौरान जरूर से करें। उसके अलावा कुछ ऐसे फ्रूट हैं जैसे कि आप बनाना का सेवन कर सकते हैं। उसके अलावा पंपकिन सीड्स को रात को भिगो के, एक चम्मच रात को भिगो के सुबह खाली पेट उसका सेवन कर सकते हैं। ये सारी चीजों का आप रेगुलर सेवन करने से आपको menopause के समय में काफी हद तक फायदा होगा। तो ये मैंने आपको आज menopause के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइड की। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट में लिखकर जरूर बताएं, और अगर हमारा चैनल आपको अच्छा लगा हो तो इसे जरूर से सब्सक्राइब करें। आप हमेशा स्वस्थ और हेल्दी रहें। अगले वीडियो में हम जरूर से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।
Sanjivani Ayurveda and Panchakarma Hospital. Rejuvenate your mind, body and soul.
Call now 75750 98494 या 98794 28494। 116 117 Green Alina, opposite Sneh Sankul Wadi, Anand Mahal Road, Adajan, Surat.